शुरू करने जा रहे हैं, आपका रिमाइंडर बुक का है, ठीक है, जो कि आपको थंबनेल में दिया जाएगा या रिमाइंडर बुक का मैंने प्रचार किया है इंस्टाग्राम पे, आप जाकर देख सकते हैं। और इस बुक का जो खासियत क्या है ये मैं बता दूं, ये, ये बुक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलने का चांस होता है, याद रखिएगा। और इसमें देखिए प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत और आधुनिक भारत तीन भाग में है, तो ये तो आप जानते हैं। तो आज शुरू करने जा रहे हैं प्राचीन भारत से, जो कि चैप्टर बाय चैप्टर सीरीज चलेगा। कैसा लगेगा आप कमेंट करेंगे, सब्सक्राइब और लाइक करते रहेंगे, सपोर्ट करेंगे। और सबसे बड़ी बात मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि साइंस का, साइंस का मैंने लगभग करवा चुका हूँ, जो कि दो बजे होता है, उसके जगह पे ये History चलेगा रिमाइंडर का, जिसमें History ज्योग्राफी पॉलिटिकल चलेगा। हाँ, आपसे एक सवाल है कि आप ये बताइए कि मैं साइंस का जो वीकली जैसे बिहार जीके का चला रहा हूँ वीकली, वैसे ही महामैराथन चलवा दूँ, बायोलॉजी, बायोलॉजी का सेट प्रैक्टिस, आपका फिजिक्स का, केमिस्ट्री का ऐसे सेट प्रैक्टिस, तो कमेंट करेंगे, यस में कमेंट करेंगे, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि मैं संडे को महामैराथन के रूप में उस बायोलॉजी को कर दूं, संडे या सैटरडे वीकली एक टाइम, शनिवार को दो बजे ही, तो आप कमेंट करिएगा, ठीक है। तो चलिए आज शुरू करने चलते हैं, History का शुरुआत कर रहे हैं मेरे दोस्त। कोशिश करेंगे आपका इसका देखिएगा, इसका History का याद रखिएगा पंद्रह प्रैक्टिस सेट है, याद रखिएगा। तो पंद्रह प्रैक्टिस सेट होंगे जब तक oneliner नहीं क्लियर होंगे, ठीक है। तो चलिए फटाफट करेंगे, कोशिश करेंगे और इसे ऐड भी करेंगे। चलिए आइए, पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस इतिहासकार को, सर्वप्रथम किस इतिहासकार को इतिहास को तीन भागों में बांटने का श्रेय प्राप्त है? ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो याद रखिएगा क्रिस्टोफ, क्रिस्टोफ सेलियर्स, याद रखिएगा क्रिस्टोफ सेलियर्स जो जर्मनी के हैं उन्हें मिला है, ठीक है। ये बस oneliner है, चलेंगे, ठीक है, चलेगा। प्राचीन स्रोत के बारे में चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, इतिहास के तह अध्ययन किया जाता है, तो अतीत का अध्ययन करते हैं हम लोग, है ना। चलेंगे, किसने कहा, अब चलिए कौन कौन इतिहास के बारे में क्या क्या कहा है, ये इंपॉर्टेंट है, बहुत है, ठीक है। तो देखिएगा किसने कहा कि अतीत जो है, किसने कहा इतिहास अतीत एवं वर्तमान के बीच अंतहीन वार्ता है, तो ई एच कार ने कहा। क्या कहा? ई एच कार ने कहा था, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि किस इतिहास दार्शनिक शास्त्र ने कहा था, किस इतिहास जो है दार्शनिक जो शास्त्री हैं ने कहा था कि समस्त इस इतिहास समकालीन इतिहास है, तो याद रखिएगा बेनेडिक्टो क्रोचे ने। कौन कहा था? बेनेडिक्टो क्रोचे ने कहा था, याद रखिएगा। आगे सवाल है, किस इतिहासकार ने कहा था कि सच यह है खाली जगह कि इतिहास में अतीत वर्तमान के साथ बदलता है, तो याद रखिएगा ओक साट ने कहा था, ठीक है। ये सब थोड़े थोड़े हैं, इसलिए ज़रूरी है कि आ जाए तो आप घबराएं नहीं, टिक आउट करके आए, इसलिए मैं करवा रहा हूँ, ठीक है। संपूर्ण इतिहास जो रिमाइंडर बुक से करवा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, चूकना एकदम नहीं है। संपूर्ण इतिहास विचारों का इतिहास है, ये ध्यान रखिएगा। किसने परिभाषित किया है, तो याद रखिएगा कलिंग वुड ने। क्या नाम दीजिएगा? कलिंग वुड ने कहा था, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि किसने स्पष्टतः, ठीक है, स्पष्टतः कहा है कि पूर्ण मतलब साफ सुथरा से कहा है कि इतिहास के समस्त निष्कर्ष युक्त संगत साक्ष्यों पर आधारित होता है? तो याद रखिएगा थ्यूसी, याद रखिएगा थ्यूसीडाइडिस ने क्या कहा है? थ्यूसीडाइडिस ने, ठीक है, याद रखिएगा। ऑप्शन आएगा, लगा दीजिएगा। इतिहास के पिता की उपाधि किसे प्राप्त है? तो याद रखिएगा हेरोडोटस को, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, इतिहास अपने जो है, इतिहास जो है अपने को दोहराता है या कथन है किसका? तो हीगेल का, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, हम इतिहास से यही सीखते हैं, हम इतिहास से यही सीखते हैं कि आदमी इतिहास से कभी कुछ नहीं सीखता, यह कथन किसका है? बताइएगा। तो हीगेल का ही है, याद रखिएगा। कमेंट किए थे, मतलब मजाक बनाए थे एक तरह से। किसका कथन है? समस्त इतिहास वर्ग संघर्ष का इतिहास है, तो कार्ल मार्क्स का है, याद रखिएगा। कार्ल मार्क्स का बहुत ही अभी आई प्रश्न है, ये पूछता है, ठीक है। चलिएगा आगे है, इतिहास विगत की राजनीति है, बताइएगा। इतिहास जो है विगत की राजनीति है, यह उक्ति है किसकी? तो सीले की। सीले जो हैं एक दार्शनिक शास्त्र इतिहासकार हैं, वही। आगे चलेंगे, इतिहास स्वतः मात्र एक विज्ञान है, इससे कम नहीं और इससे अधिक नहीं, यह कथन किसका है? तो व्यूर, व्यूरी का, याद रखिएगा व्यूरी का है, ये ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे, वन लाइनर है मेरे दोस्त। किस इतिहासकार ने कहा था कि इतिहास का महत्व वैज्ञानिक नहीं है? तो याद रखिएगा ट्रेविलियन ने कहा था, याद रखिएगा। एक दूसरा का आलोचक हैं, समझिए कि करते हैं। प्राचीन इतिहास, याद रखिएगा प्राचीन भारतीय जो इतिहास है के अध्ययन के कितने स्रोत हैं, बताइएगा। अगर आपको पूछे कि प्राचीन भारतीय इतिहास के अध्ययन का कितने स्रोत हैं, भी भी आई प्रश्न है, नोट कर लीजिए। तो तीन है मेरे दोस्त, क्या है? तीन है, पुरातात्विक स्रोत, साहित्यिक स्रोत, एक विदेशी, विदेशियों के वृत्तांत हैं, तीन हैं। पुरातात्विक स्रोत तो होंगे ही, है ना, साहित्यिक स्रोत तो होंगे ही, है ना, भक्ति काल सब सब आ जाते हैं उसमें, याद रखिएगा। विदेशियों के वृत्तांत हैं, बहुत जरूरी है, ये सब जो है आपका अध्ययन का स्रोत है। आगे चलेंगे, प्राचीन भारत, ठीक है, प्राचीन भारत के इतिहास जानने का मुख्य स्रोत क्या है? तो याद रखिएगा पुरातात्विक स्रोत है। अगर प्राचीन भारत इतिहास जानना है तो सबसे मुख्य माना जाता है पुरातात्विक स्रोत का, जिसमें खुदाई उदाई से मिलता है, याद रखिएगा। पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत सबसे प्रमाणिक स्रोत क्या है? तो याद रखिएगा सबसे प्रमाणिक अगर स्रोत पूछे आपसे तो बहुत सटीक जवाब दीजिएगा अभिलेख। क्या? अभिलेख, याद रखेंगे। अभिलेख कितने प्रकार के हैं? तो देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे दोस्त, अभिलेख कितने प्रकार के हैं? तो अभिलेख दो प्रकार के हैं। कैसे? तो सरकारी अभिलेख एवं निजी अभिलेख, ठीक है। तो अभिलेख जो है कितने प्रकार के होते थे? तो दो प्रकार के होते थे, सरकारी अभिलेख और निजी अभिलेख होते थे, याद रखिएगा। आगे सवाल क्या बनता है मेरे दोस्त कि विश्व के सबसे प्राचीन अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए? बताइएगा विश्व का जो है सबसे प्राचीन अभिलेख कहाँ से हुआ? तो एशिया माइनर, या देखिएगा एशिया माइनर के, या देखिएगा एशिया माइनर के बोग बोग जकोई नामक स्थान से, बोग जकोई नामक स्थान से ये प्राप्त हुआ था, याद रखिएगा अभिलेख। सबसे प्राचीन अभिलेख अगर पूछे कि कहाँ से प्राप्त हुआ तो एशिया के माइनर के बोग जकोई नामक स्थान से हुआ था। बोग जकोई, याद रखिएगा, बोग, बोग जकोई, याद रखिएगा, ठीक है। चलिएगा जहां कोई नहीं जा सकता। चलिएगा मेरे दोस्त, आगे प्रश्न है कि सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र किस अभिलेख में है? सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र है किस अभिलेख में है? तो हाथी गुफा अभिलेख में है, याद रखिएगा। हाथी गुफा का नाम सुने हैं और वीवीआई प्रश्न है मेरे दोस्त, वीवीआई प्रश्न है, याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछ चुका है, ठीक है। तो सर्वप्रथम भारत का जिक्र किस अभिलेख में है? तो हाथी गुफा अभिलेख में है, याद रखिएगा। ये हंड्रेड परसेंट बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ एक तरह से, समझ जाइए। अगर लेना होगा तो ले लीजिएगा, टेलीग्राम इंस्टाग्राम पे मैं बता चुका हूँ इस बुक के बारे में, ठीक है। चलिएगा आगे चलेंगे। सर्वप्रथम दुर्भिक्ष, नहीं तो पीडीएफ आपको मिलता रहेगा, ठीक है। सर्वप्रथम दुर्भिक्ष का जानकारी देने वाला अभिलेख है, क्या है? तो सौ शौक गौर अभिलेख है, याद रखिएगा, शौक गौर अभिलेख है, याद रखेंगे। एशिया माइनर के अभिलेख कब लिखा गया? मतलब एशिया का जो अभिलेख था, जो एशिया माइनर का अभिलेख था, जिसका नाम क्या था? वाग जो कोई नाम था ना जी अभिलेख का, तो वो बताइएगा कब लिखा गया? तो चौदह सौ ईस्वी में लिखा गया था। कब गया, लिखा गया? तो चौदह सौ ईस्वी पूर्व में लिखा गया था। ईस्वी पूर्व है, याद रखिएगा, ईस्वी में नहीं, ईस्वी पूर्व है। एशिया माइनर के अभिलेख में किन किन भारतीय देवताओं के नाम मिले हैं? तो याद रखिएगा, मित्र देवता, वरुण देवता, इंद्र देवता और नास ना सत्य देवता का मिला है, याद रखिएगा। याद रखिएगा, ईरान का सम्राट जो है, ईरान का सम्राट दारा प्रथम के द्वारा पर्सिपोलियस एवं बेही अस्तून का अभिलेख कब लिखवाया गया? तो याद रखिए छठी शताब्दी ईस्वी पूर्व में लिखवाया गया, ठीक है। आगे चलेंगे, पर्सिपोलियस एवं बेही अस्तून अभिलेख में भारत के किस प्रांत को, को जीतने के साक्ष्य मिले हैं? तो सिंध प्रांत को जीतने का साक्ष्य मिला है, ये ध्यान रखेंगे। तो जो कि ईरान का जो है दारा प्रथम ने जीता था एक तरह से, है ना, क्वेश्चन बन सकते हैं, ध्यान रखिएगा। आगे भारत में सबसे प्राचीन अभिलेख कहाँ से प्राप्त हुए? तो सिंधु घाटी सभ्यता से प्राप्त हुए मेरे दोस्त। आगे चलेंगे, सिंधु घाटी के अभिलेख जो हैं, सिंधु घाटी के अभिलेख किस पर लिखी गई है, लिखी गई थी? तो मिट्टी के बर्तनों एवं मोहरों पर लिखी गई थी, ये ध्यान रखेंगे। चलेंगे, सिंधु घाटी का स्पेशल चलेगा वीडियो, ठीक है। सिंधु घाटी के अभिलेख किस प्रकार की लिपि में लिखी गई थी? तो याद रखिएगा भावचित्र में लिखा गया था, बहुत चित्रात्मक था, याद रखिएगा, मतलब लिखित नहीं था, बहुत चित्रात्मक था। मौर्य काल के अभिलेख को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो याद देखिए जेम्स प्रिंस, प्रिंसेप ने पढ़ा था, याद रखिएगा अठारह सौ सैंतीस में पढ़ा था मौर्य के अभिलेख, मतलब अशोक का जो है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की स्थापना कब हुई थी? तो अठारह सौ इकसठ इकसठ ईस्वी में हुआ। भारतीय पुरातत्व, पुरातत्व था यहाँ पे, गलत होगा, पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है? तो याद देखिए अलेक्जेंडर कनिंघम को। किसे कहते हैं? अलिंगम कन, मतलब अलेक्जेंडर कनिंघम को।
जेम्स प्रिंसेप किस देश के रहने वाले विद्वान थे? तो फ्रांस के रहने वाले थे, जो कि मौर्य काल का जो अभिलेख था उसे पढ़े थे। याद रखिएगा, अशोक ने अपने अभिलेख पर किस किस लिपि का प्रयोग किया था? वीवीआई प्रश्न है मेरे दोस्त, एकदम चुकने का नहीं। तो ब्रह्म लिपि तो इसका फेमस था, खरोष्ठी लिपि तो मत कहिए ये भी फेमस था, आर्मेकिया लिपि भी लिखा था, याद रखिएगा, और यहाँ तक कि यूनानी लिपि में भी लिखवाया था। सारे लिपि में ये लिखवाया था, याद रखिएगा, ये चारों याद रखना होगा, पांचों, ठीक है। कौन कौन? तो अशोक ने कौन कौन? तो ब्रह्मलिपि याद रखिए, खरोष्ठी लिपि याद रखिएगा, अरमे अर आर मेक याद रखिएगा लिपि, यूनानी लिपि तो याद रखिएगा। चलेंगे आगे, अशोक ने अपने अभिलेख पर किस लिपि का प्रयोग सबसे अधिक किया? तो ब्रह्म लिपि का प्रयोग सबसे अधिक किया था, मैंने बताया, ठीक है। अशोक के किस अभिलेख पर दो भाषाओं का प्रयोग हुआ है? तो याद रखिएगा सार एक कुना, जो कंधार है ना, कंधार, कंधार, उस पर अभिलेख पे दो भाषाओं का प्रयोग किया है, सार एक कुना, ठीक है। आगे सवाल बनता है कि अशोक ने अपने किस अभिलेख पर खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया है? तो याद रखिएगा किस अभिलेख पर? तो मन से मन सेहरा एवं शहबाज गढ़ी जो है में प्रयोग किया था। अभिलेख का नाम है मन सेहरा, देखिए यहाँ पे बढ़िया से देख लीजिएगा, है ना, क्या है, मनसेहरा अभिलेख है, याद रखिएगा। और शहबाज गढ़ी जो अभिलेख है इस पे जो है खरोष्ठी लिपि का प्रयोग किया था। अगर आपसे पूछ रहे कि कौन से अभिलेख में दो भाषा का प्रयोग किया था, तो सार एक कुना जो कि कंधार का है, कंधार अभिलेख भी कह सकते हैं उसे, है ना, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि मनसेहरा एवं शहबाज गढ़ी कहाँ पर स्थित है, बताइएगा। जो अभिलेख लिखा गया है, जो, जो कि किस अभिलेख में है, अभी जस्ट मैंने दिखाया खरोष्ठी लिपि में है ना, जो कि आपको पाकिस्तान में मिलेगा, अभी वर्तमान में पाकिस्तान में है, है ना। अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है मेरे दोस्त? तो इपिग्राफी कहलाता है। अगर पूछते आपसे क्या, आगे सवाल है कि भारत के किस अभिलेख पर पहली बार संस्कृत भाषा का प्रयोग किया गया है? तो जूनागढ़ अभिलेख पर किया गया है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि सर्वप्रथम भारत में विशुद्ध संस्कृत भाषा में लंबे अभिलेख किस राज राजा द्वारा जारी किया गया था? लंबा अभिलेख याद रखिएगा संस्कृत भाषा में, तो शक क्षत्रप रुद्रदमन द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। लंबा अभिलेख अगर पूछ दे तो रुद्रदमन को याद रखिएगा, शक क्षत्रप या क्षत्रिय बोलिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, हाथी गुफा अभिलेख का संबंध किस धर्म से है? तो जैन धर्म से है, याद रखिएगा। सबसे ऊपर क्वेश्चन बना था आपका कि सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र जो है किस अभिलेख में है? तो हाथी गुफा अभिलेख में ही है, जो कि जैन धर्म से संबंधित है, ठीक है, क्लियर हो गए। ये भी आपके लिए बहुत बार प्रश्न पूछा है, ऐहोल अभिलेख जो है किस, ऐहोल अभिलेख जो है, जो है किसकी जानकारी मिलती है ऐहोल अभिलेख से, ये पूछ रहा है। तो चालुक्य चालुक्य, यहाँ देखिए चालुक्य शासक पुलकेशिन द्वितीय एवं हर्षवर्धन का मिलता है, याद रखिएगा। तो अगर ऐहोल अभिलेख की अगर बात करेगा या जानकारी पूछेगा आपसे तो चालुक्य शासक को याद रखिएगा, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय बहुत ही महत्वपूर्ण है और हर्षवर्धन का मिलता है, ठीक है। और भी ऐहोल से है, और भी क्या है, ऐहोल अभिलेख को किसने लिखा? तो याद रखिएगा रवि कृति ने लिखा था, याद रखिएगा। ऐहोल अभिलेख की अगर बात करेंगे तो रवि कृति को याद करेंगे। चलेंगे आगे की ओर। चलिए देखिए, ये रिमाइंडर बुक से मैं पढ़ा रहा हूँ, मैंने दिखाया आपको, और मैंने आपको अभिलेख के बारे में एक शॉर्ट वीडियो डाला था, आपने बहुत पसंद भी किए, तो आप देख सकते हैं उसके, उसमें तो आप बताए थे उसी से संबंधित ये प्रश्न बन रहे हैं, है ना। तो प्राग स्तंभ अभिलेख से एक ना एक क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, ध्यान रखिए। प्राग स्तंभ जो है प्रयाग, प्रयाग जो है हमारा जो इलाहाबाद है, है ना, तो प्रयाग स्तंभ अभिलेख को किसने लिखा? तो याद रखिएगा हरिसेन ने लिखा था, याद रखिएगा। प्रयाग स्तंभ की अगर बात करेंगे, प्रयाग स्तंभ अभिलेख को किस भाषा में लिखा गया? तो संस्कृत भाषा में लिखा गया है, भूलिएगा नहीं। प्रयाग स्तंभ जो है अभिलेख में किसके विषय में लिखा गया है? तो समुद्रगुप्त के विजय के बारे में लिखा गया है। कौन लिखा है? हरिसेन लिखा है, संस्कृत भाषा में लिखा है, यह ध्यान रखिएगा। आगे है, भारतीय इतिहास में पहली बार सती प्रथा का उल्लेख किस अभिलेख में किया गया है? तो एरन अभिलेख में किया गया है। अगर सती प्रथा की बात करें, अगर आपसे पूछे कि सती प्रथा किस में किया गया, कौन से अभिलेख में, तो एरन, एरन अभिलेख में किया गया है। चलिए एरन अभिलेख के बारे में थोड़ी सी जानकारी और ले लेते हैं। तो नीचे देखिए, एरन अभिलेख को किसने लिखवाया? तो गुप्त वंशी के शासक भानुगुप्त ने लिखवाया था। गुप्त वंश का शासक, गुप्त वंश के शासक भानुगुप्त ने लिखवाया था, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि नासिक, याद रखिएगा नासिक के गुहा, गुहा लेख जो होते हैं, नासिक के गुहा लेख को किसने लिखवाया? तो सातवाहन नरेश जो हैं, सातवाहन नरेश जो हैं पुलुमावी, पुलुमावी ने लिखवाया था, याद रखिएगा। मंदसौर, याद रखिएगा मंदसौर अभिलेख को किसने लिखवाया था? तो याद रखिएगा मालवा नरेश यशोवर्धन ने लिखवाया था, याद रखिएगा। देखिए गुज्जर प्रतिहार और इसका पाल वंश का मैंने एक शॉर्ट वीडियो, वीडियो मतलब बना के डाला है, आपने देखा भी है, आपको कैसा लग रहा है वो कमेंट करेंगे, ठीक है। वो पहले ये सब ट्रेलर मैं दे चुका हूँ, अब जो भी है चलेगा कंटिन्यू चलेगा, ठीक है। अब आपको वीकली भी दे दिया जाएगा। चलेंगे आगे, आप देख लिए आगे जो है, आप ये देख लिए, दोबारा दिखा देता हूँ कि मंदौर, मंदसौर अभिलेख जो है, जो है किसने लिखवाया था? तो मालवा नरेश कौन थे? यशोवर्धन, यशोधर्मन ने, ठीक है। आगे चलेंगे, अशोक ने बराबर की पहाड़ी गुफा में जो अभिलेख लिखाकर किस धर्म के भिक्षुकों को दान में दिया था? तो याद रखिएगा जो आजीवक संप्रदाय, जो कि इसका पिता बिंदुसार जो था आजीवक संप्रदाय था, उसी के लिए यह आजीवक संप्रदाय के भिक्षुकों को दान में दिया था, ये ध्यान रखिएगा। तो अशोक ने बराबर की पहाड़ी पर जो गुफा में अभिलेख लिखकर किस धर्म के लिए भिक्षुकों का दान दिया था? तो याद रखिएगा ये आजीवक आजीवक जो संप्रदाय के भिक्षु थे ना उनके लिए, ठीक है। तो चलिए इसमें दिखा देता हूँ, मैंने ऐसे वीडियो बना चुका हूँ, जल्दी जल्दी कर देता हूँ। महत्वपूर्ण अभिलेख, अभिलेख है इधर और शासक है, कौन कौन अभिलेख कौन, तो देखिए कौन बनवाया था, तो हाथी का गुफा अभिलेख कौन बनवाया, तो कलिंग राजा खारवेल बनवाए थे, याद रखिएगा, है ना। आगे चलेगा जूनागढ़ जिसे गिरनार अभिलेख कहते हैं, उसे कौन बनवाया, तो रुद्र दमन ने बनवाया था, याद रखिएगा। नासिक अभिलेख की अगर बात करें, नासिक अभिलेख की बात करें तो गौतमी वलश्री ने बनवाया था, याद रखिएगा। प्रयाग स्तंभ लेख की अगर बात करें तो समुद्रगुप्त को याद करेंगे, है ना, शासक था उस समय, ठीक है, लेकिन लिखवाया कौन था, हरिसेन, इस सब का चर्चा होता है, है ना, ध्यान रखिएगा। आगे चलेंगे, ऐहोल अभिलेख की अगर बात करें तो पुलकेशिन द्वितीय की बात करते हैं, शासक था, ठीक है, उसके बारे में बोल बताया गया है, ठीक है, और शासक भी था। मंद मंद मंदसौर अभिलेख की अगर बात करें तो मालवा नरेश यशोवर्मन का बात करते हैं, बर्मन और धर्मन कहीं कहीं दे देता है, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। ग्वालियर अभिलेख की अगर बात करेंगे तो प्रतिहार नरेश भोज की याद करेंगे, ठीक है, अभिलेख है ये सब। भितरी एवं जूनागढ़ अभिलेख, ठीक है, भितरी एवं जूनागढ़ अभिलेख की अगर बात करें स्कंदगुप्त को याद करेंगे। देवपाड़ अभिलेख की अगर बात करते हैं तो बंगाल शासक विजय सेन की बात करेंगे, ठीक है, इसी चीज़ को ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे वन लाइनर में। आगे सवाल है कि नागार्जुन की पहाड़ियों में गुफा का निर्माण किसने करवाया, तो दशरथ ने करवाया मेरे दोस्त, याद रखिएगा। निजी अभिलेख किस स्थान पर खुदवाया जाता है, तो याद रखिएगा मंदिरों एवं मूर्तियों पर खुदवाया जाता है। निजी अभिलेख की बात करेगा पर्सनली, ठीक है। काव्य शैली, काव्य शैली का प्राचीनतम नमूना किस अभिलेख में मिलता है, तो रुद्र दमन के अभिलेख में मिलता है, याद रखिएगा। काव्य शैली की बात अगर करेगा तो, है ना, याद रखिएगा। पुष्यमित्र शुंग द्वारा अश्वमेध जो यज्ञ हुआ था, अश्वमेध यज्ञ जो है किए जाने की जानकारी कहाँ के अभिलेख से प्राप्त हुआ, तो याद रखिएगा अयोध्या के अभिलेख से प्राप्त हुआ था। तो अगर पुष्यमित्र शुंग की अगर बात करें, अश्वमेध यज्ञ की बात करें, मतलब घोड़े की बात करें, अश्वमेध यज्ञ वही हुआ था तो किस अभिलेख में, तो अयोध्या के अभिलेख में हुआ था, याद रखिएगा। ऐसे न तो राम से याद रखिएगा, राम कहाँ थे, अयोध्या में, ऐसे याद रख लीजिएगा। हेलियोडोरस, याद रखिएगा, हेलियोडोरस ने अपना अभिलेख किस स्थान पर लिखवाया था, तो याद रखिएगा विदेशिया, विदेशिया नामक स्थान पर लिखवाया था, ये ध्यान रखेंगे। अब चलते हैं विदेशिया अभिलेख से किस धर्म की जानकारी मिलती है मेरे दोस्त, तो विदेशिया जैसे ही होगी वैष्णव धर्म को याद करेंगे। किसे याद करेंगे, वैष्णव धर्म को। आगे चलेंगे, कवि कालिदास के नाम का उल्लेख किस लेख में हुआ है, अगर कालिदास का अगर नाम पूछे का उल्लेख किस लेख में हुआ है, तो ऐहोल, ऐहोल के, ऐहोल के उत्कर्णी लेख में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। अगर आपसे पूछते हैं मेरे दोस्त कि भारत में, भारत में सिक्के के जन्मदाता किसे माना जाता है, तो गौतम बुद्ध को माना जाता है। किसे माना जाता है, गौतम बुद्ध को माना जाता है, पता नहीं कैसे। आगे चलेंगे, भारत में सिक्के का प्रचलन कब शुरू हुआ, तो छठी शताब्दी में हुआ, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, भारत के में प्राचीनतम मुद्रा माना जाता है तो आहत सिक्के को माना जाता है, ये बताइएगा।
आगे चलेंगे, भारत में सोने के सिक्के का सर्वप्रथम किसने जारी किया? तो हिंद यूनानी ने किया था, इंडस ग्रीक ने किया था, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे सोने के सिक्के की बात करेगा तो आप हिंदी यूनानी को याद करिएगा, ठीक है। आगे सवाल है कि भारत में किस राजवंश के शासकों ने सबसे शुद्ध सोने के सिक्के जारी किए थे? तो याद रखिएगा कुषाण राजवंश ने किया था, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है कि भारत में किस राजवंश के शासकों ने सबसे अधिक सोने के सिक्के को जारी किए थे? तो याद रखिएगा गुप्त वंश के शासकों ने जारी किए थे, ठीक है। किसने? तो गुप्त वंश के शासकों ने जारी किए थे। भारत में सबसे ज़्यादा सिक्के किस काल में जारी किए गए? तो याद रखिएगा मौर्य उत्तर काल में किया गया था। तो अगर आपसे पूछे कि सबसे ज़्यादा सिक्के किस काल में हुआ, तो मौर्य उत्तर काल में हुआ था, ये जरूर बता दीजिएगा, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन आपसे पूछता है कि भारत में जो है सर्वप्रथम सिक्के जो है शीशे के सिक्के किस वंश के शासकों ने जारी किए? तो सातवाहन वंशों ने जारी किए थे, ठीक है, ये क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, भारत में पोटीन, याद रखिएगा पोटीन के सिक्के किस वंश, किस राजवंश ने जारी किए? तो याद रखिएगा सातवाहन वंश ने जारी किए, ठीक है, क्लियर। आगे सवाल बनता है कि कुषाण वंश के शासक जो हैं कनिष्क ने अपने किस सिक्के पर जो है सिक्के पर अपने सिक्के पर किसका चित्र अंकित करवाया था? तो याद रखिएगा गौतम बुद्ध का अंकित करवाया था, है ना। और अच्छा बताइए कनिष्क जो था के में बौद्ध संगीति करवाया था, ये बताइएगा कितने में? चार हुए थे ना, चार में से कौन से बताइएगा। आगे सवाल बताइए किसके सिक्के पर वीणा बजाते हुए चित्र अंकित किया गया है? तो याद रखिएगा समुद्रगुप्त का, है ना। आगे सवाल बनता है कि किस मुसलमान शासक जो था, कौन ऐसा मुसलमान शासक था ने अपने सिक्के पर लक्ष्मी के चित्र अंकित करवाए थे? तो याद रखिएगा मोहम्मद गौरी ने करवाया था। किसने? तो मोहम्मद गौरी ने करवाया था। आगे चलेंगे, व्याघ्र शैली के सिक्के सर्वप्रथम किसने जारी किए थे? तो याद याद रखिएगा समुद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने करवाया था। समुद्रगुप्त द्वितीय मतलब चंद्रगुप्त जो है द्वितीय मतलब विक्रमादित्य, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, सिक्के के अध्ययन को किस नाम से जाना जाता है? तो न्यूमियस, न्यूमियसमेटिक्स, याद रखिए न्यूमियसमेटिक्स के नाम से जाना जाता है सिक्के के अध्ययन को अगर आपसे पूछे तो, है ना। चलेगा आगे। आगे सवाल देखिए, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि स्थापत्य के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? स्थापत्य कल जो अगर है के अंतर्गत किसका अध्ययन करेंगे तो भवन का, मंदिर का, गुफा का, स्तूप का, बिहार का, चैत्य इत्यादि का हम लोग अध्ययन करते हैं स्थापत्य कला में। आगे चलेंगे, आगे सवाल बनता है कि भारत में, भारत में मंदिरों का निर्माण कितनी शैलियों में की गई है? तो तीन शैली में। कौन कौन? तो आगे द्रविड़ शैली जो साउथ इंडिया के मंदिर है, याद रखिएगा। नगर शैली जो कि गांव-गांव में बनते हैं, और वैशाली शैली जो कि आपको वैशाली क्षेत्र में मिलते हैं, बिहार उहार में थोड़ा मोड़ा मिल जाएगा, है ना, समझ गए। तो चलिएगा आगे चलेंगे।
तो आपसे अगर पूछे कि मंदिर कितने प्रकार के बनते हैं तो तीन प्रकार के बनते हैं, याद रखिएगा। द्रविड़ शैली अगर पूछेगा किस क्षेत्र का है तो आराम से बता दीजिएगा, है ना। उत्तर भारत, याद रखिए उत्तरी भारत में मंदिरों का निर्माण किस शैली में किया जाता है तो नागर शैली में। तो अगर आपसे पूछे कि साउथ इंडिया में तो द्रविड़ शैली, अगर उत्तर भारत की बात करें तो नगर शैली, याद रखिएगा। अब इसी में चलिए कि भारत में नगर शैली का सबसे उत्तम मंदिर क्या है तो बताइएगा, जो कि उत्तर प्रदेश में है। उत्तर शैली उत्तर प्रदेश, याद रखिएगा, जो कि नगर शैली में आता है, ठीक है, जिसे दसवां अवतार का मंदिर नाम जाना जाता है। सबसे बड़ा उत्तम मंदिर है दसवां अवतार, याद रखिएगा। आगे चलिएगा, देखिए आगे आपका सवाल, भारत में द्रविड़ शैली का सबसे उत्तम मंदिर कौन है तो याद रखिएगा आपका राजा राजेश्वर का मंदिर है, याद रखेंगे, जिसका नाम है तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर के नाम से जानते हैं। तंजौर कहाँ है ये आप बताइएगा। आगे सवाल देखिए कि भारत में वेसर शैली का सबसे अच्छा उदाहरण किस मंदिर का है तो याद रखिएगा ग्वालियर का तेलिए लोहगाना मंदिर है, याद रखिएगा ग्वालियर के तेलिए लोहगाना मंदिर है, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे सवाल है कि भारत में मूर्ति पूजा का आरंभ किस काल में मानी जाती है तो सिंधु घाटी सभ्यता में मानी जाती है, ठीक है। आगे सवाल है मौर्य काल के अधिकांश मूर्तियां किससे बन, बनाई जाती है तो पत्थरों से बनाई जाती है, याद रखेंगे। बिहार के किस स्थान से यक्षिणी की मूर्ति मिली है तो दीदारगंज से मिला है, दीदारगंज। गंधार शैली की मूर्ति पर किसका अधिक प्रभाव है तो यूनानी कलाकारों का है, ध्यान रखिएगा। बस ये इंपॉर्टेंट है इसलिए पढ़ते चल जा रहा हूँ। गंधार काल की मूर्तियों पर किस यूनानी देवता का प्रभाव है तो याद रखिएगा अपोलो देवता का, याद रखिएगा अपोलो देवता का। आगे चलेंगे, मथुरा काल जो है, मथुरा कला, सॉरी मथुरा काल नहीं, मथुरा कला के मूर्तियों पर अधिक प्रभाव है तो भारतीय कलाकारों का, याद रखिएगा। चलेंगे आगे, चलेंगे मेरे दोस्त, आगे है मथुरा जो है आप देख रहे हैं, मथुरा कला की मूर्तियाँ, मूर्तियों पर किसका, किसकी विशेषता है तो याद रखिएगा आध्यात्मिक विशेषता है, याद रखेंगे। मथुरा कला में गौतम बुद्ध को किस रूप में दिखाया जाता है तो याद रखिएगा शांत मुद्रा में तपस्या करते हुए दिखाता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे सवाल बनता है कि अजंता की गुफा का चित्र जो है, चित्र का संबंध किस धर्म से है तो बौद्ध धर्म से है। आगे चलेंगे, एलोरा की गुफा में किस धर्म के चित्र मिलते हैं तो जैन धर्म, बौद्ध धर्म और ब्रह्म, ब्रह्म, ब्रह्म धर्म का मिलता है, याद रखिएगा। आगे चल चलेंगे, प्रागैतिहासिक काल के इतिहास की जानकारी किस तरह से होती है तो याद रखिएगा उत्खनन से प्राप्त वस्तुओं से होती है। आगे चलेंगे, किस महाद्वीप को मानव जाति का पालन कहा जाता है तो याद रखिएगा अफ्रीका को कहा जाता है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए सुनते चले जाइए। किसे मानव का आदि पूर्वज माना जाता है तो अस्ट्री अस्ट्रिलोपिथेकस को माना जाता है, पिथेकस को माना जाता है, ठीक है। आगे चलेंगे, किससे, किसे मानव माता कहा जाता है तो लूसी को कहा जाता है, ध्यान रखिएगा।
आगे सवाल है कि भारत के किस क्षेत्र में सर्वप्रथम मनुष्य संबंधी पुरातात्विक प्रमाण मिले हैं? तो नर्मदा घाटी में मिले हैं, है ना। चलेंगे आगे की ओर। होमो इरेक्टस का एक कपाल किस स्थल से प्राप्त होता है? तो नर्मदा घाटी के हथनोरा से प्राप्त होता है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। धन्यवाद मेरे दोस्त, ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें। Bye bye, tata. Next chapter आपका इतिहास का चलेगा, बहुत ही अच्छा। Bye bye.